नमस्कार दोस्तों, मैं रविंद्र पवार आपका Rp Study Point में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं मानव रोग से संबंधित 30 महत्वपूर्ण MCQs क्वेश्चन लेके आया हूं, जो कि पिछले एग्जामों में पूछे गए हैं तथा आने वाले एग्जामों के लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों, इसके पहले आपने हमारे चैनल Rp Study Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप Rp Study Point को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहे। दोस्तों, बायोलॉजी सीरीज़ का ये फिफ्थ वीडियो है। अगर आपने हमारे पिछले चार वीडियो को नहीं देखे तो आप पहले चार वीडियो को देखें। आइए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। प्रश्न नंबर पहला, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट किसका उपचार करता है? आरआरबी जेई में आने वाला क्वेश्चन है ये, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट आंखों का उपचार करता है। प्रश्न नंबर दो, एंजियोप्लास्टी से किस रोग का उपचार किया जाता है? आरआरबी जेई में आने वाला क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, हृदय रोग। प्रश्न नंबर तीन, गठिया एक बीमारी है जो किसको प्रभावित करती है? आरआरबी जेई में आने वाला क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गठिया बीमारी जोड़ों को प्रभावित करती है। दोस्तों, रक्त में जब यूरिक अम्ल की मात्रा बढ़ जाती है तो रक्त जोड़ों के पास जमा हो जाता है और जोड़ों में दर्द होता है, जिसे हम बोलते हैं गठिया रोग। याद रखना, यूरिक अम्ल रक्त में अत्यधिक मात्रा में जम जाता है। प्रश्न नंबर चार है, इनमें से कौन सा एक sankramak rog नहीं है? आरआरबी जेई में आने वाला क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मधुमेह एक sankramak rog नहीं है। दोस्तों, मधुमेह जिसे हम डायबिटीज़ भी कहते हैं, यह अग्नाशय संबंधी रोग है जो कि इंसुलिन के कम मात्रा में स्राव से होता है। प्रश्न नंबर पाँच, जल से भय किस रोग का लक्षण है? आरआरबी जेई में आने वाला क्वेश्चन है ये, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, रेबीज जल से भय रोग का लक्षण है। दोस्तों, रेबीज पागल कुत्ते, लोमड़ी तथा पागल भेड़ी के काटने से होता है। रेबीज को हम हाइड्रोफोबिया भी कहते हैं। दोस्तों, रेबीज रोग रेबीज विषाणु के कारण होता है।
प्रश्न नंबर छः, प्रोटीन की कमी से होने वाले रोग की पहचान कीजिए। आरआरबी जेई में आने वाला क्वेश्चन है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी कोशियोरकोर, जो कि प्रोटीन की कमी से होता है। दोस्तों ऑप्शन नंबर ये है स्कर्वी, जो कि विटामिन सी की कमी से होता है। ऑप्शन नंबर बी है रतौंधी, जो कि विटामिन ए की कमी से होता है। Option number C beri beri है, जो विटामिन बी की कमी से होता है। प्रश्न नंबर सात, निम्न में से कौन सा रोग मानव शरीर में रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करता है? आरआरबी जेई में आया वाला क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर है ल्यूकेमिया मानव शरीर में रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करता है। दोस्तों इसे ही हम ब्लड कैंसर भी कहते हैं। प्रश्न नंबर आठ, बीएमडी परीक्षण किस रोग की जांच के लिए किया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी ऑस्टियोपोरोसिस रोग की जांच के लिए बीएमडी परीक्षण किया जाता है। दोस्तों ऑस्टियोपोरोसिस यह एक हड्डी संबंधी रोग है जिसमें हड्डियां कमजोर हो जाती है और उनको फ्रैक्चर होने का खतरा बढ़ जाता है। दोस्तों यहाँ शब्द आया बीएमडी, इसका फुल फॉर्म है बोन मिनरल डेंसिटी। प्रश्न नंबर नौ, एलिसा किस रोग की जांच करने की तकनीकी है? आरआरबी जेई में आने वाला क्वेश्चन है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी एड्स रोग की जांच करने के लिए एलिसा टेस्ट का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों एड्स का फुल फॉर्म है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, जो कि H I V human immuno virus के कारण होता है। दोस्तों यहाँ शब्द आया एलिसा, इसका फुल फॉर्म है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एजी। आपको इसका फुल फॉर्म याद रखना है। प्रश्न नंबर दस, भ्रूण के मस्तिष्क को नुकसान पहुंचाने वाला जीका वायरस किसके द्वारा होता है? आरआरबी एनटीपीसी में आया वाला क्वेश्चन है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए मच्छर के काटने से होता है जीका वायरस। प्रश्न नंबर ग्यारह, पीलिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए पीलिया से यकृत प्रभावित होता है। दोस्तों इस रोग में शरीर में पित्त वर्णक की मात्रा अधिक हो जाती है, जिससे रोग पीला सा दिखाई देने लगता है। आरआरबी एनटीपीसी में आया वाला क्वेश्चन है ये। दोस्तों पीलिया को हम हेपेटाइटिस भी कहते हैं, हेपेटाइटिस या इसे हम जॉन्डिस के नाम से भी जानते हैं।
प्रश्न नंबर बारह, रक्ताल्पता स्थिति किसकी वजह से होती है? RRB NTPC में आया क्वेश्चन, इसका सही answer option number A, RBC की कमी के कारण होता है रक्ताल्पता। दोस्तों रक्ताल्पता से तात्पर्य है कि रक्त की कमी। दोस्तों आरबीसी में होता है हीमोग्लोबिन और इस हीमोग्लोबिन की कमी को ही हम बोलते हैं रक्ताल्पता। प्रश्न नंबर तेरह, आयोडीन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? RRB NTPC में आने वाला क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर, इसका सही आंसर है आयोडीन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आयोडीन की कमी के कारण घेंघा रोग होता है। दोस्तों घेंघा रोग में थायराइड ग्रंथि उसके वास्तविक आकार से थोड़ी बड़ी दिखाई देती है। दोस्तों घेंघा रोग को हम इंग्लिश में गॉइटर रोग भी कहते हैं, गॉइटर, गॉइटर रोग। प्रश्न नंबर चौदह, कैंसर के ऊतकों की जांच के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? RRB NTPC में आया वाला क्वेश्चन है, इसका सही answer option number A, cancer की जांच के लिए बायोप्सी टेस्ट किया जाता है। दोस्तों इस टेस्ट में शरीर की कोशिका सही तरीके से कार्य कर रही है या नहीं, उनका अध्ययन किया जाता है। प्रश्न नंबर पंद्रह, बीसीजी के टीके का इस्तेमाल सामान्यतः किसकी रोकथाम के लिए किया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, तपेदिक रोग की रोकथाम के लिए बीसीजी के टीके का उपयोग किया जाता है। दोस्तों तपेदिक को हम बोलते हैं टीबी रोग भी कहते हैं, जो कि माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक जीवाणु के कारण होता है। दोस्तों यहाँ शब्द आया बीसीजी, इसका full form bacillus Calmette Guerin. RRB JE में अलग प्रश्न है। प्रश्न नंबर सोलह, सिरोसिस रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सिरोसिस रोग शरीर के यकृत को प्रभावित करता है। प्रश्न नंबर सत्रह, थ्रोम्बोसिस किसकी बीमारी है? RRB जेई में अलग प्रश्न है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यह रक्त की बीमारी है। दोस्तों रक्त शिराओं में जम जाता है जिससे शिराएं फट जाती है। प्रश्न नंबर अठारह, कीमोथेरेपी पद्धति से उपचार किया जाता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कीमोथेरेपी पद्धति से कैंसर का उपचार किया जाता है।
प्रश्न नंबर 19, निम्न में से कौन सा रोग चश्मे से ठीक नहीं किया जा सकता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी मोतियाबिंद, जो चश्मे से ठीक नहीं किया जा सकता है। दोस्तों मोतियाबिंद रोग 55 से 60 वर्ष की आयु के व्यक्तियों को होता है। नेत्र में लेंस होता है और नेत्र के लेंस के धुंधलेपन को ही मोतियाबिंद कहते हैं। शल्य क्रिया द्वारा इसका उपचार किया जा सकता है। दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है निकट दृष्टि दोष, तो कि जो कि अवतल लेंस के उपयोग द्वारा इसको ठीक किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर बी है दूरदृष्टि दोष, उत्तल लेंस के उपयोग द्वारा इसको ठीक किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी है जरा दृष्टि दोष, द्विफेक्सी लेंस के द्वारा इसको दूर किया जा सकता है। RRB Group D में आया क्वेश्चन है। प्रश्न नंबर 20, मलेरिया को किसके उपयोग द्वारा ठीक किया जा सकता है? आरआरबी जेई में आया क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए कुनेन के द्वारा मलेरिया को ठीक किया जा सकता है। दोस्तों मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक परजीवी के कारण होता है। मलेरिया में शरीर के तिली एवं आरबीसी को प्रभावित करता है मलेरिया, जो कि मादा एनिफ्लीज मच्छर के काटने से होता है। मादा एनिफ्लीज मच्छर के काटने से होता है। प्रश्न नंबर 21, सूखा रोग निम्न में से किसको प्रभावित करता है? MP POLICE 2017 में आया प्रश्न है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी सूखा रोग कंकाल तंत्र को प्रभावित करता है। दोस्तों रिकेट्स को ही सूखा रोग कहते हैं, तो याद रखना है रिकेट्स को ही सूखा रोग कहते हैं। प्रश्न नंबर 22, किसे काली मौत कहते हैं? आरआरबी जेई 2019 में आया क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी प्लेग को काली मौत कहते हैं। दोस्तों प्लेग बेसिलस पेस्टिस नामक जीवाणु के कारण होता है। यह चूहों पर पाए जाने वाले पिस्सुओं से होता है। प्रश्न नंबर 23, रुधिर में श्वेत रक्त कणिका की अत्यधिक मात्रा में उपस्थिति को रोग विज्ञान में क्या कहते हैं? RRC Group D 2018 में आया क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है ल्यूकेमिया कहते हैं है। दोस्तों इसी को ही हम ब्लड कैंसर भी कहते हैं, ब्लड कैंसर। प्रश्न नंबर 24, एनोस्मिया किसे कहते हैं? आरबीजेई 2016 में आया क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी प्राण संवेदना की कमी को एनोस्मिया कहते हैं। प्रश्न नंबर 25, निम्न में से कौन सा रोग संक्रामक है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी डिप्थीरिया एक sankramak rog है जो कि कोरोनिया बैक्टीरिया डिप्थीरियाई नामक जीवाणु के कारण होता है।
प्रश्न नंबर 26, विटामिन ए की कमी के कारण होता है। एमपीएसआई में आया क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है option number D night blindness. दोस्तों विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल। प्रश्न नंबर 27, कहाँ काम करने वाले व्यक्तियों को ब्लैक लंग रोग हो जाता है? MP POLICE 2017 में आया वाला क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है कोयला खान में काम करने वाले व्यक्तियों को ब्लैक लंग रोग हो जाता है। प्रश्न नंबर 28, भारी मात्रा में अल्कोहल पीने वाले लोग मरते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी सिरोसिस से मरते हैं भारी मात्रा में अल्कोहल पीने वाले लोग। SSC 2018 में आया क्वेश्चन है। प्रश्न नंबर 29, डेंगू बुखार के कारण मानव शरीर में किसकी कमी हो जाती है? SSC 2019 में आया प्रश्न है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी डेंगू बुखार में प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। प्रश्न नंबर 30, कुनैन के अतिरिक्त निम्न में से कौन सी औषधि मलेरिया के उपचार में प्रयोग की जाती है? आरआरबी एएलपी 2018 में आया प्रश्न है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए आर्टीथर कुनैन के अतिरिक्त मलेरिया के उपचार में प्रयुक्त की जाती है। दोस्तों इसके अतिरिक्त और एक दवाई है जिसको हम बोलते हैं क्लोरोक्विनोन, जो भी की मलेरिया के उपचार में प्रयोग की जाती है। दोस्तों ये मानव रोग से संबंधित 30 प्रश्न थे, महत्वपूर्ण थे, जो कि पिछले एग्जाम में पूछे गए थे। दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल Rp Study Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप Rp Study Point को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहे। Thanks for watching this video.